जय हिंद दोस्तों, सैनिक समाचारों में आपका हार्दिक स्वागत है। सबसे पहले बात करते हैं रोज की तरह हेडलाइंस की। हेडलाइंस में बात करूंगा, PCDA की तरफ से जारी हो गया है कि सेकंड इंस्टॉलमेंट है आपका arrear की दूसरी किस्त है आपके खाते में आना शुरू हो जाएगी। और दूसरी बड़ी बात हम आपके साथ कहते हैं कि 8वें वेतन आयोग की संभावना और 50% DA को लेकर के वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण को एक ज्ञापन सौंपा है। आखिर उनका क्या जवाब आया है और इसके ऊपर अब क्या होने वाला है 2024 में, इसके बारे में बात करेंगे। और दोस्तों एक जवानों का जबरदस्त वीडियो वायरल हो रहा है, किस तरह उन्होंने जिंदगियों को बचाया, क्योंकि रिएक्शन किस लिए किया, आप देख सकते हो इस वीडियो को। आप खबर करते विश्वास है। सबसे पहले दोस्तों आज है 2 अगस्त और जैसा कि हम सभी जानते हैं जिनकी एज 70 साल से कम है उनके लिए जो 4 किस्तों में उनका arrear का भुगतान था, उनकी दूसरी किस्त का ये महीना शुरू हो गया है। जब 26 तारीख 26 को हमारी PCDA में बात हुआ तो उन्होंने कहा कि हम फर्स्ट वीक में जो भी लोग स्पर्श के साथ माइग्रेट हो चुके हैं उनका arrear उनके खाते में आ जाएगा दूसरी किस्त के रूप में। इसी तरह उनकी तीसरी किस्त नवंबर और चौथी फरवरी 2024 में अदायगी होगी। और बात का है बाकी जिसका लेट होता है सीपीपीसीओ बैंक में जिसका डायरेक्टली अकाउंट है उनके लिए थोड़ी बहुत विलंब हो सकता है उनके प्रोसेस में। दोस्तों तो ये थी अगस्त की एक खुशखबरी, आप करिए इंतजार, जल्दी ही आपके खाते में आएगा पैसा। अब बढ़ते हैं दूसरी खबर की तरफ जिसमें है आप, आपके साथ मैं न्यूज चला रहा हूं। 8वें वेतन आयोग की संभावना, जनवरी 2024 में DA 50%, दूसरा भत्ते भी 25% बढ़ेंगे और नए वेतन आयोग की संभावना बढ़ गई। ये तीनों है, ये पेपरों की खबर है। और दूसरा किस तरह वित्त मंत्री को ज्ञापन है वो भी खबर करूंगा। पहले इसके आते हैं, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि केंद्र के 47 लाख कर्मचारी और 62 लाख करीब पेंशनर्स हैं, इनके लिए एक ये राहत भरी बात हुई है कि 1 जुलाई 2023 से मिलने वाला जो आपको DA है वो तय हो गया, डीआर तय हो गया कि वो 42 से 46% हो गया, इसकी सभी ने पुष्टि कर दी है। अब आगे की संभावना है कि जैसे ही 2024 में हम प्रवेश करते तो हमारा 50% DA सुनिश्चित है और इसके ऊपर हम ये आस लगा के बैठे हैं, या ये सात सेवंथ पे सीपीसी की सिफारिश थी कि जैसे ही DA आपका 50% हो जाएगा तो आपको वेतन आयोग से पहले आप उसकी आप पे और pension बढ़ाने की सिफारिश कर सकते हैं। और इसके बीच में जैसा कि उन्होंने 8वें वेतन आयोग के ऊपर वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी जी ने लोकसभा में सवालों के जवाब देते हुए कहा था इसकी कोई संभावना नहीं है। क्यों संभावना नहीं है इसके ऊपर बात करते हैं, क्योंकि जैसा कि 1 जनवरी 2016 में सेवंथ पे सीपीसी आया था तो उसका गठन 2013 में हो गया था, यानी 3 साल पहले वो प्रक्रिया हो गई थी और उसकी सिफारिशें लागू हुई थी 2017 में जाके। तो आप समझ सकते हो कि 2023 2026 में यदि वो होता है 10 साल बाद तो 2023 में गठन हो जाना चाहिए था। आज यानी अगस्त में यदि वित्त राज्य मंत्री ये बात कह रहे हैं तो आप समझ लो सरकार के मन में कुछ और चीज है। अब सरकार के मन में क्या है जरा इसके सामने हम बात करते हैं धीरे धीरे। उनसे कहा गया उनसे जब सवाल पूछा कि मुद्रास्फीति की दर के हिसाब से आमदनी जो लोगों की है, इस हिसाब से आपका महंगाई है, उस हिसाब से आपका महंगाई भत्ता नहीं बढ़ा है। जब उन्होंने कहा है 2016 से 23 तक हमने 42 परसेंट का महंगाई भत्ता दिया है और ये काफ़ी नहीं है, इसके लिए जरूरी है कि मुद्रास्फीति के बोझ को कम करने के लिए 1 जनवरी 2024 में आपकी जो 50 परसेंट DA उसका बेसिक पे और बेसिक pension उनके साथ मर्ज कर दिया जाए। और इसके बाद अब बात आती है वित्त मंत्री सीतारमण की, और ये है जिसमें लिखा है सीधा सीधा कि DA 50 परसेंट के पार वेतन आयोग हो जाए लागू। 1 जुलाई 2019 से पेंशनर्स को मिले राहत। 1 जुलाई 2019 से रेलवे वरिष्ठ नागरिक कल्याण सोसाइटी RSCWS ने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से आग्रह किया और उन्होंने अपना एक ज्ञापन भेजा। उन्होंने बोला कि कर्मचारियों और पेंशनर को नए वेतन आयोग की जरूरत है, क्योंकि सेवंथ पे सीपी से 2016 से ही उनकी पे और pension में काफी नुकसान हुआ है। जब उन्होंने कहा ये 2.57 नीति रिकमेंडेशन थी, उन्होंने बोला 3.15 के ऊपर तक उनकी बेसिक सैलरी 24 से छब्बीस हजार के बीच में तय होनी थी, आपने अठारह हजार करके। इसी वजह से जितना भी आप समझते हो OROP की विसंगतियां हैं या दूसरी चीजें हैं, वो सीधी सीधी सामने दिख रही हैं कि सेवंथ पे सीपीसी में हमारे साथ बहुत बड़ा छल हुआ। और इसी के लिए ये जो रेलवे सोसाइटी उन्होंने कहा इसकी जरूरत है अभी, और आपको जैसे ही 50 परसेंट DA हो जाता है तो बिना 8वें वेतन आयोग का इंतजार करें, आप इसको 1 जनवरी 2024 से लागू कर सकते हैं, क्योंकि कर्मचारियों और पेंशनर्स को वित्तीय संकट का सामना करना पड़ रहा है। और उन्होंने कहा है इनके मूल वेतन और मूल pension में जोड़ा जाए। ये वित्त मंत्री, ये दोनों खबर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, आप इसमें देख सकते हैं दोस्तों। अब बढ़ते हैं हमारे जवानों के कारण। जवान हमारे जहां भी होते हैं वहां जिंदगियां बचाते हैं दोस्तों। जवान चीज ही ऐसी है। आज कोई उन्हें भगवान बोलता है, कोई मेघदूत बोलता है, कोई कुछ बोलता है, यानी देवदूत बोलता है। और ये बात आई, एक वीडियो आप देखी, एक ट्रक अनकंट्रोल जा रहा है, या तो ड्राइवर सो गया है, क्या हो गया, जाके एक फौज की बहुत बड़ा आप समझते हो कैंटोनमेंट है, और वहां जाकर के एक पेड़ से उसकी गाड़ी बड़ी टकरा जाती है और ये आप समझते हो शॉर्ट सर्किट भी होता है और भाग दौड़ मच जाती है, लोगों को समझ में नहीं आता है। और लेकिन जवान उस चीज को पहले समझ गए थे, जो जवान है अंदर की तरफ भाग रहे हैं, उन्हें समझ गया ये अनकंट्रोल होकर ट्रक आ रहा है, और जाकर के फटाफट वो रेस्क्यू करते हैं। और आगे जितने भी लोगों के वहां थोड़ी बहुत चोट आई, जिस तरीके से आई, वो तुरंत जाके लाइट के सर्किट को ऑफ करते हैं और जाके लोगों की जिंदगियां बचाने का काम करते हैं। ये है हमारे जवान, जिनको हम देवदूत कहें या हीरो कहें या फरिश्ता कहें, कुछ भी कहें, ये कम है। आज की खबरों में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।